Hello everyone, welcome back to Shalini DELEDClasses. Good evening to everyone. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे। सुबह हमने एसएसटी के क्वेश्चंस को किया था, मुझे उम्मीद है कि मैंने अच्छे क्वेश्चंस लिए थे, आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। ठीक है, आज की जो ये क्लास है आप देख रहे हैं मैथ के क्वेश्चंस हम यहाँ पे करेंगे। ठीक है, मैथ की ये क्लास है जहाँ पे हम अति लघुत्तरीय प्रश्न को देखेंगे जो कि एक नंबर के आपके आते हैं। आप शालिनी deled class साथ बने हुए हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। आज की डेट मैंने आज ही क्वेश्चंस को सेट किया हुआ है। जो भी लोग चैनल पर पहली बार नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए और सारे पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, वहाँ से आपको सारे मिल जाएंगे, तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पिन करके मिलेगा या तो चैनल के अबाउट में। और सारे सब्जेक्ट की क्लासेस चली हुई है, प्लेलिस्ट सबकी बनी हुई है, जो उन्होंने नहीं देखा है वो वहाँ पे जाके आप हर एक वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए अपने क्वेश्चंस की तरफ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं मैंने कैसे क्वेश्चंस को लिया है। ठीक है, आज का पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है। यदि भाजक चार सौ तिरासी, भागफल चार सौ तीन तथा शेषफल पचास हो तो भाज्य ज्ञात कीजिए। ये एक क्वेश्चन है आपका। ठीक है, आपसे क्या कह रहा है कि भाजक चार सौ तिरासी है। ठीक है, भाजक का मान कितना है चार सौ तिरासी, भागफल कितना है चार सौ तीन और शेषफल कितना है पचास। आपको तीन चीज़ें पता है, आपसे भाज्य पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? भाज्य बताना है। इसका एक सूत्र होता है। ठीक है, इस क्वेश्चंस को लगाने का एक सूत्र है, जिसको भी सूत्र पता होगा वो इसको बहुत आसानी से लगा लेगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग पहले सब लोग कमेंट करिए, बताइए कि इसका सूत्र क्या होगा। इसका सूत्र जिसे पता होगा वो इस क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेगा। तभी मैं आपको बताऊंगी, आप मुझे कमेंट करिए कि इसका सूत्र क्या है। वही क्वेश्चन दिया है कि जिसका भाजक चार सौ तिरासी है, भागफल चार सौ तीन है, शेषफल पचास है, तो बहुत आसान प्रश्न है। जिन्हें भी आता है उनके लिए तो the best है, कोई बात नहीं, उनका बस रिवाइज हो जाएगा। लेकिन जिन्हें थोड़ी बड़ी दिक्कत है, ध्यान रखिए कि ऐसे क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो क्या होगा, तो मुझे उम्मीद है। तो चलिए मैं आप सभी को आंसर बता दूं। ये रहा आपके सामने इसका आंसर। कैसे लगेगा ऐसा प्रश्न लगाने का एक फॉर्मूला होता है। वो फॉर्मूला क्या है? भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। याद रखिएगा, टेट सुपर टेट के मैथ में भी ये क्वेश्चंस आते हैं, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी क्या करेगा, आपको जो है भाज्य दे देगा, भाजक दे देगा तो शेषफल पूछ लेगा, कभी शेषफल भागफल दे देगा तो भाजक पूछ लेगा। इसी फॉर्मूले को यूज़ करके आपको कुछ ना कुछ चार चीज़ें यहाँ पे चाहिए आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आपको आज भाज्य निकालना है, तीन पता है तो आपने फॉर्मूले पे रखा, वैल्यू पुट कर दिया, आंसर निकाल दिया। लेकिन इसमें से कोई भी एक गायब कर देंगे और आपसे पूछ लेंगे। तो एक क्वेश्चन का कमांड तो हो गया कि अगर आपसे ये पूछेगा तो आप कर लेंगे। कैसे लग रहा है ये देखिए, आपको क्या बताया था, भाजक, भाजक की वैल्यू क्या है चार सौ तिरासी, भाजक के स्थान पे आप चार सौ तिरासी पुट कर दीजिए। ठीक, भागफल कितना है चार सौ तीन, चार सौ तीन भी पुट कर दीजिए भागफल के नीचे। शेषफल कितना है पचास, अब क्या था, यहाँ गुणा है यहाँ प्लस है, तो चार सौ तिरासी गुणे चार सौ तीन फिर प्लस पचास, ठीक है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, चार सौ तिरासी और चार सौ तीन को गुणा करेंगे तो आपका क्या निकल के आएगा, one nine four six four nine, ठीक है। फिर यहाँ पे आप क्या करेंगे, पचास से प्लस कर देंगे तो राइट आंसर आपका क्या निकल गया, one nine four six nine nine. तो ये रहा आपके सामने इसका राइट आंसर यहाँ पे है one nine four six nine nine, ठीक है। नो डाउट एक क्वेश्चन क्लियर है, इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा तो आप कर ले जाएंगे, कमांड है आपको तो कमेंट करिए कि हाँ आप कर ले जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन रहा। दूसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा, एक सौ सत्रह को दो संख्याओं के गुणा के रूप में व्यक्त करना है जिसकी एक संख्या तेरह है। आपको एक संख्या दी है एक सौ सत्रह, आपको इस एक सत्रह को जो है गुणा के रूप में इस फॉर्म में, मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है कि जिसकी एक संख्या तेरह है, जिसकी एक संख्या आपको पता है तेरह है, तो दूसरी संख्या क्या होगी, कैसे आप करेंगे। ये क्वेश्चन तभी सॉल्व होगा जब आपको एक सेकेंड चैप्टर या थर्ड चैप्टर में गुणा और भाग की एक प्रॉपर्टीज़ बताई गई, जिसमें कहते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ये आपने पढ़ा होगा मुझे उम्मीद है क्योंकि बुक में दिया था। पहली प्रॉपर्टी उसमें रहती है जहाँ तक मुझे याद है क्लोजर प्रॉपर्टी कहते हैं, और गुणन का संवरक प्रगुण, दूसरा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होता है गुणन का क्रम विनिमय प्रगुण, फिर शून्य का गुणन गुण होता है, गुणनफल का जो है एक मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी करके रहता है। ऐसे आपको कुछ प्रॉपर्टीज़ आपकी बुक में एसोसिएटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ये सारे लॉज हैं। तो उसमें क्या होता है कि फॉर्मूले बताए रहते हैं, ए प्लस बी बराबर इतना होता है तो सी प्लस बी बराबर बराबर रहेगा, ऐसे रहते हैं। थोड़ा ध्यान देख लीजिएगा, क्वेश्चन नहीं आते हैं लेकिन मैंने कहा बता दो, कुछ भी छूटना नहीं चाहिए आपका, तो उसी के बेस का आज का मैंने ये क्वेश्चन लिया। कैसे करेंगे देखते हैं। अब ये प्रॉपर्टीज़ के बेस पे ही लगाया गया है, लेकिन ये क्वेश्चन भाग की प्रॉपर्टी पे लगाया गया है, ठीक है। अब क्या करेंगे आप एक सौ सत्रह में तेरह से भाग करेंगे तो कितना आएगा, नौ आएगा। एक सौ सत्रह तेरह से नौ बार में कट जाएगा। यहाँ पे देखिए क्या निकल के आ रहा है, नौ निकल के आ रहा है, ठीक है। अब आपको एक संख्या पता थी, एक संख्या आपको और मिल गई, तेरह गुणे नौ बराबर एक सौ सत्रह। एक सौ सत्रह को आपको गुणा के रूप में व्यक्त करना था। ये देखिए आपने तेरह एक सौ सत्रह को गुणा के रूप में व्यक्त कर दिया ना, तेरह गुणे नौ बराबर क्या आ गया, एक सौ सत्रह आ गया। तो एक सौ सत्रह बराबर तेरह गुणे नौ। आपसे यही तो कह रहा था, आपको यहाँ पे सिंपली था कि एक सौ सत्रह को ऐसे रूप में तोड़ना है, गुणे के रूप में व्यक्त करना है, जिसमें एक संख्या तेरह दूसरी संख्या क्या होगी, तो वो संख्या निकालने के लिए आपको एक सौ सत्रह में से तेरह, एक सौ सत्रह में तेरह से भाग देना था, ठीक है। समझ में आया होगा मुझे उम्मीद है। ये भाग की प्रॉपर्टी के बेस पर एक क्वेश्चन था, मैंने ले लिया, हो सकता है आ जाए ऐसा कुछ। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। निम्नांकित तथ्यों के संगत गुणात्मक तथ्य बताइए। निम्नांकित तथ्य आपको दिए हैं, दो क्वेश्चन मैंने इसका लिया है। संगत गुणात्मक तथ्य आपको बताना है। क्या दिया है, 56 divide by eight is equal to seven, ठीक है। 56 डिवाइड बाई एट, ये भी जो है प्रॉपर्टी के बेस पे ही क्वेश्चन है, मैंने लिया हुआ है। देखिए क्या करेंगे, सिंपल ही है ये चीज़ें यहाँ पर, ये आपको वही चीज़ें हैं कि 56 को भी आपको उसी रूप में व्यक्त करना है, तो आठ गुणे सात आप कर देंगे, आठ गुणे सात बराबर छप्पन आ गया, ठीक है। नो डाउट आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। लेकिन आपको एक क्वेश्चन करके दिखाना होगा, जैसे मैंने आपको एक बता दिया, ये वाला आपको करके बताना है। संगत गुणात्मक रूप, ये संगत गुणात्मक रूप जो है प्रॉपर्टी के अंतर्गत है, उसी के बेस पर ये क्वेश्चन है, ठीक है।
एक दो कर लीजिए, आइडिया रहना चाहिए, बात की बात है कि आता है कि नहीं आता है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। फोर्थ क्वेश्चन ये रहा, एक ऐसा कोई पूर्ण संख्या जैसे कि क्या p, संभव है कि p divided by p is equal to p होगा? क्या कोई ऐसी संख्या, पूर्ण संख्या, वो भी होल नंबर, ऐसा संभव है क्या? ऐसी कोई पूर्ण संख्या संभव है कि वो p divided by p बराबर p होगा? तो हाँ संभव है। तो चलिए देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे हम सपोज करेंगे p is equal to one, p is equal to, आप p का मान क्या मान रहे हैं, एक। आप यहाँ पे अतः एक डिवाइडेड बाई एक बराबर एक, तो क्या आएगा एक, तो p का मान यहाँ पे क्या हो गया एक, ठीक है। ये बेसिक सा प्रश्न था, ये आपको प्रश्न जो है ऑब्जेक्टिव में मिल जाएगा, आता है, ध्यान रखिएगा, बुक में है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, ये देखिए फिफ्थ क्वेश्चन मैं आपको नहीं करवाऊंगी, ये सिंप्लीफिकेशन है, बॉडमास के रूल पे होगा, B O D M A S, bracket of division multiplication addition subtraction, ये आना चाहिए। इसी के बेस पे जितने भी सरलीकरण के प्रश्न होते हैं वो आपको बॉडमास के बेस पे ही रूल लगा के सॉल्व करने होंगे। आते हैं दो से तीन ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे आपके दो नंबर में, तीन नंबर में, जिनकी मैथ दो नंबर में, एक नंबर में, जिनको मैथ में थोड़ी भी प्रॉब्लम है, कम से कम ऐसे क्वेश्चन तो बिल्कुल ना गलत करिएगा, आप सबसे मैं उम्मीद कर सकती हूँ, ठीक। नेक्स्ट देखिए एक क्वेश्चन ये रहा, छठा प्रश्न, तेरह माइनस पैकेट में आठ गुणे दो प्लस तीन, इसको भी सिंप्लीफिकेशन करना है, मैंने आपको ये दोनों नहीं बताया, पांचवा और छठवां आपको मुझे बताना होगा। एक क्वेश्चन ऊपर बताया, तीन क्वेश्चन आज के अभी तक के हो गए जो आपको बताने, ये सब बहुत आसान है इसलिए कुछ भी मैं बता नहीं रही हूँ, ठीक है, बस कैलकुलेशन है, सॉल्व कर दीजिए, कुछ नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, देखिए ये रहा सेवन्थ क्वेश्चन, ठीक है, दशमलव के बेस पर है ये क्वेश्चन, 85.23, दशमलव के बाद की जो संख्या होती है उसको कभी तेईस नहीं पढ़ेंगे, टू थ्री पढ़ेंगे, ठीक है, नहीं तो गलत हो जाएगा। ये आपको एग्जामिनर पूछ लेते हैं, बोर्ड पे लिखते हैं और कहते हैं पढ़ो, क्या पढ़ोगे, तो गलतियां हो जाती हैं, ध्यान रखिएगा। मिनट सेकेंड टाइम इन सबको भी पढ़ने में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, वो भी बच्चे गलत पढ़ देते हैं, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। 85.23 को निम्न प्रकार से लिखो, कैसे लिखेंगे, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो देखिए आप यहाँ पर इसको कैसे लिखेंगे, 85.23, 85 दशमलव के इस सेक्शन में था, इधर वाली जो बातें हैं दो बटा दस प्लस तीन बटा सौ, ये क्या है दो बटा दस, दसवां भाग है, ये क्या है सौवां भाग है, ठीक, ये दहाई हो गया, ये इकाई हो गई, ये दसवां भाग, ये सौवां। मैंने आपको डेसिमल नंबर सिस्टम से प्रश्न करवाए हैं, काफ़ी ज़्यादा करवाए हैं, समझाया भी है, जिन्होंने नहीं देखा है वो मैथ के नाम से प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ से आप अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है, नो डाउट। नेक्स्ट चलते हैं, एट्थ क्वेश्चन आप सभी के सामने है, छिहत्तर मीटर लंबे तार, एक तार है जो छिहत्तर मीटर सेवेंटी सिक्स मीटर लेंथ में लंबा है, से तीन दशमलव आठ मीटर लंबाई के कितने टुकड़े काटे जा सकते हैं। छिहत्तर मीटर का एक लंबा सा तार है जिसमें आपको तीन दशमलव आठ मीटर की लंबाई के टुकड़े में तार को काट देना है। आपसे पूछ रहा है कि वह टुकड़ा कितना बनेगा, कितने टुकड़े बनेंगे उस लंबे से छिहत्तर मीटर लंबे तार के, ठीक है। ऐसे प्रश्न आपको लगाने हैं। सारे मैथ के जो क्वेश्चंस हैं, मैं हज़ार बार बोल रही हूँ, प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि ध्यान से सुनिए। सिक्स सेवन्थ एट्थ की आप बुक लगा लीजिए यूपी बोर्ड की, और आपके घर में जो छोटे सिबलिंग्स हैं आपके, उनकी बुक आप प्राइवेट स्कूल की लगा लीजिए। बेसिक बेसिक क्वेश्चन सब वहीं से फंस जाएंगे, कोई भी घबराने की बात नहीं। और सीरीज़ लगा लीजिए, मैं प्रीवियस ईयर करवाई हुई हूँ, उन्नीस का बचा है, करवा दूँगी, ठीक है। अब देखिए कैसे होगा, देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, बहुत सिंपल सा है, सेवेंटी सिक्स बाई थ्री, ठीक है। ये आपकी आपको यहाँ पर बताया था इतना तार है, इतना मीटर आपको टुकड़े में काट काट के देना है। तो सिंपल है, बहुत बेसिक सा है। सबसे पहले आपको दशमलव हटाना होगा, क्योंकि ये सेक्शन दशमलव में है, ये पूरी संख्या के रूप में है, नहीं हो सकता है कुछ भी। आप कैसे करेंगे, आपको दशमलव हटाने के लिए दोनों जगह पे दस से गुणा करना होगा। तो अभी आप जब दशमलव यहाँ से आप पुट करके हटा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये अड़तीस हो जाएगा, और यहाँ पे ऊपर भी दस से गुणा हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, आप छिहत्तर को और अड़तीस को काटेंगे तो ये दो से कटेगा, ये भी दो से कटेगा, ये अड़तीस बार में कटेगा, ये उन्नीस बार में कटेगा। अब अड़तीस और दस को गुणा कर देंगे तीन सौ अस्सी आएगा। तीन सौ अस्सी में आप उन्नीस से भाग देंगे तो बीस आएगा। कितने टुकड़े बनेंगे, बीस। किसके बने, जो छिहत्तर मीटर लंबा तार था और जिसको आपको तीन दशमलव आठ मीटर की लंबाई के तार में टुकड़े टुकड़े पीसेस में करके कट करना था, उसके बीस टुकड़े बनेंगे। ठीक है, बात समझ में आया होगा, मुझे उम्मीद है। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं क्या है। ये रहा आपके सामने नाइन्थ क्वेश्चन। एक बाल्टी, कोई एक बकेट है, उसका जो वेट है वो थ्री पॉइंट वन फाइव ग्राम है। क्या है, ग्राम। ध्यान, क्वांटिटीज ध्यान रखा करिए, ठीक है। और तो वह बाईस बाल्टियों का भार बताइए। एक कोई बाल्टी है जिसका जो वेट है वो थ्री पॉइंट वन फाइव ग्राम है, तो बाईस बाल्टियों का कितना होगा। जाहिर सी बात है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चंस ना अक्सर जो होता है कि कभी ग्रुप में बैठो तो लोग पूछ लेते हैं। कैसे, जैसे होता है कि अगर इतने का कोई सामान है, जैसे एक साइकिल इतने रुपए की है, तो इस तरह की बाईस साइकिल कितने की आएगी। इस तरह एक वॉशिंग मशीन है वो इतने हज़ार रुपए की है, तो इस तरह से पचास वॉशिंग मशीन कितने की आएगी। ऐसे बेसिक क्वेश्चन एक बार आप समझ जाएंगे तो हमेशा कर ले जाएंगे, कभी कोई दिक्कत नहीं है। सिंपल क्या है, अगर आपको एक पता है किसी भी सवाल का, ऐसा कोई प्रश्न आएगा और आपको एक पता है तो आपको हज़ार पूछे, लाख पूछे, करोड़ पूछे, आप बस गुणा कर दीजिएगा। क्या कह रही हूँ ध्यान रखिएगा, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ गुणा करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ मल्टीप्लाई, सिर्फ और सिर्फ मल्टीप्लाई। एक का अगर पता है तो आपको याद रखना कि किसी चीज़ का एक पता हो तो आप फट से बता दो, ठीक। अब देखिए यहाँ पे आप कैसे करेंगे, यहाँ पे है थर्टीन पॉइंट, यहाँ पे है थ्री पॉइंट वन फाइव ज़ीरो गुणे बाईस। आप इसको करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो चला जाएगा, ये दो पंचे दस ज़ीरो हुआ, आपकी कैरी बचेगी एक, दो एक नम दो, यहाँ पे कैरी जोड़ देंगे तीन, ये दो तीन ही छः, ठीक है। अब यही दो बार ये भी जाएगा तो ज़ीरो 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 दशमलव तीन छः, ठीक। अब आप देखिए क्या करेंगे, इनको जोड़ दिया, ये ज़ीरो से ज़ीरो, ये ज़ीरो ज़ीरो, ये तीन हो जाएगा, छः तीन नौ होता है, नौ, ये छः उतर जाएगा। आपका जो दशमलव लगा था वो तीन अंकों पे लगा था, तो एक दो तीन, कितना आया sixty nine point three zero zero. अतः बाईस बाल्टियों का जो भार होगा वो sixty nine point three zero zero होगा। समझ में आया? कोई भी दिक्कत होगी तो आप पूछ लीजिएगा, मैं फिर एक बार बता दूंगी, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने। दसवां प्रश्न है, क्या है? ज़ीरो पॉइंट एट फाइव और टू ज़ीरो और two point zero zero four को भिन्न में लिखिए। ये मैं नहीं बताऊंगी कि आपको करना है, कुछ टास्क आपके लिए रहेगा, ठीक है, मैं नहीं बताने वाली आपको। आपको फ्रैक्शन में चेंज करना है। मैंने कुछ बच्चों के चैट्स पढ़े हुए थे तो उसमें बहुत सारे बच्चे जो आप तैयारी वगैरह कर रहे हैं पेट वैट की, पेट की, लेखपाल की, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन आप सब भी इसका आंसर दीजिएगा, ठीक है, भले आपको आता है, ठीक। देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अब देखिए ग्यारहवां प्रश्न आपके सामने है, दशमलव संख्या 51.3 प्लस 6.079 प्लस 0.38 प्लस 0.5, ये 0.5 है, को जोड़ना है। आपको दशमलव में संख्या दी है, जोड़ना है, बिल्कुल भी गलत मत करिए। मैंने थोड़े आसान जो प्रश्न लिए हैं, आप सब कमेंट करते हैं कि अरे ये तो आता है, ठीक है आपको आता है लेकिन और लोगों को नहीं आता होगा तो कम से कम उनका वो सेक्शन तो कंप्लीट हो जाए। मुझे तो सबको लेकर चढ़ना है ना, कम से कम आपको आता है तो आप और प्रैक्टिस करेंगे, अच्छा कर लेंगे, लेकिन पीछे वाला का तो थोड़ा और अच्छा हो जाए, वरना उनका तो सब खराब हो जाए। इसलिए मैं थोड़ा ईजी प्रश्न भी ले लेती हूँ, ये मत सोचिए कि सब ईजी ईजी ही हो रहा है, ठीक। आज क्वेश्चन मैंने थोड़े दमदार लिए हुए हैं, देखते हैं क्या है। सिंपली आपको अगर ऐसे दे दे, दशमलव संख्याएं दे दे जैसे दिया है और आपको जोड़ने को बोले, सिंपल जोड़ दीजिए, सबको एक क्रम में लिखिए। सिर्फ दशमलव के जोड़ घटाना में एक चीज़ का ध्यान रखना है, वो क्या है? दशमलव, दशमलव, दशमलव। दशमलव हमेशा एक सीध में चलता है, जब भी जोड़ होगा घटाना होगा तब भी हमेशा दशमलव को एक सीध में रखना है। आप एक सीध में रखेंगे, हमेशा करेक्ट करेंगे, ठीक है। देखिए क्या दिया था, 51.3 पहले लिख दीजिए, दूसरा 6.079 दशमलव बराबर रखिए लिख दीजिए, फिर 0.38 बराबर रखिए लिख दीजिए, 0.5 बराबर, ये तीन तीन छः है, ये पाँच छः पाँच ग्यारह, कैरी एक बचा था बारह, बारह के बाद दो उतर गई, कैरी एक बची है, ये आपका सात होता है, सात में कैरी और उतारे आठ हो गया, ये पाँच आपका उतर गया। तो आपका आंसर क्या आया, आपका आंसर क्या निकल के आया, 58.259, 58.259, नो डाउट। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। ये रहा बारहवां प्रश्न आपके सामने, 3.71 इंटू वन पॉइंट टू वन, ये गुणा करना है, ये आपको मुझे बताना होगा, ये मैं आपको नहीं बताऊंगी, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। तेरहवां प्रश्न आपके सामने ये रहा, देखती है क्या है। ये सिंप्लीफिकेशन का एक प्रश्न है, करवा दिया मैंने। 48 प्लस एट इंटू zero point seven five minus five, कैसे आप निकालेंगे, सिंपल है, B O D M A S, यानी कि बॉड मास, इसी के बेस पे आप करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है, देखिए तो मल्टीप्लाई कर दीजिए। आप 0.75 में 8 से जब गुणा करेंगे तो 6 निकल कर आएगा। क्या निकल के आएगा, 6 निकल के आएगा। करके देख लीजिएगा, जिन्हें भी कोई भी दिक्कत है, छोटी छोटी कैलकुलेशन किसी की गलत नहीं होनी चाहिए। तो 48 48 हो गया, इन दोनों का आपने गुणा किया 6 आ गया, तो 48 प्लस 6, ये 5 माइनस फाइव में था, minus five, forty eight plus six minus five, इन दोनों को आप क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो आप देखिए यहाँ पे माइनस कर रहे हैं, माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा, एक, 48 में एक आप ऐड करेंगे तो 49 आएगा। राइट आंसर क्या होगा, 49। इस सिंप्लीफिकेशन का राइट आंसर क्या होगा, 49, उनचास, नो डाउट। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं।
आज का फोर्टीन क्वेश्चन आप सभी के सामने ये है, thirty six divided by point zero six. ये पॉइंट ज़ीरो सिक्स है, ध्यान रखिएगा। दूसरा है point zero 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 six divided by eleven. दोनों क्वेश्चन आपको करने हैं, मैं नहीं बताऊंगी, मैं आपको आंसर बताऊंगी। मैं देखती हूँ किसका करेक्ट होता है, कौन करता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, फिफ्टींथ क्वेश्चन ये रहा, दशमलव में लिखो, दशमलव में लिखो, आपको शब्दों में दिया है, दशमलव में लिखना है, आता है प्रश्न ही, ठीक है। तो क्या है, आठ रुपये नौ पे, आठ रुपये नब्बे पैसे, पहला दिया है आठ रुपये नब्बे पैसा, कैसे लिखेंगे, आठ दशमलव नौ ज़ीरो, आठ दशमलव नौ ज़ीरो रुपये, ठीक है। आपको ऐसे इसको लिखना है, बहुत आसान है, एक दो प्रश्न देख लीजिए। दूसरा आप बताएंगे थर्टी वन, दूसरा आप बताएंगे ट्वेंटी सेवन रुपये है और छः पैसे हैं, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या है सोलहवां प्रश्न, देखिए अब बारी है आपकी और आपको मुझे बताना है, मैं आपको नहीं बताऊंगी। बहुत सारे बच्चों को आता है तो वो भी बताएंगे, जिन्हें नहीं आता है मैं फिर दोबारा बता दूंगी, लेकिन अभी आपको बताना होगा। ये चीज़ आपको करके मुझे कमेंट बॉक्स में बतानी है, ठीक है। आप ऑफलाइन क्लास लीजिए या चाहे जब लीजिए, मुझे कमेंट में चाहिए, मैं उम्मीद कर सकती हूँ कि आप करेक्ट आंसर देंगे। मोहन एक माला, एक कोई माला है फूलों की, उसको बनाने में एक बटा तीन मिनट का समय लेता है, तो एक घंटे में वह कितनी माला बनाएगा। बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत इजी भी है कि एक बच्चा है मोहन, वो फूलों की एक माला बना रहा है, उसको एक माला बनाने में, उसको एक माला, उसको माला बनाने में एक बटा तीन मिनट का समय लगता है, ठीक है। तो बताइए एक घंटे में वह कितनी माला बनाएगा। जब एक बच्चा एक मिनट में, जब एक बच्चे को एक माला बनाने में एक बटा तीन मिनट लग रहा है, तो एक घंटे में वह कितनी माला बनाएगा। बहुत आसान सा प्रश्न है, मुझे उम्मीद है कि आप सब करेक्ट आंसर देंगे। सेवनटीन्थ देखिए क्या है, हल करो। क्या दिया है, चार सही तीन बटा पाँच डिवाइडेड बाई दो सही एक बटा दो। आपको मिक्स फ्रैक्शन के दो सवाल दिए हैं, वो भी भाग करने हैं। कैसे करेंगे, सबसे पहले आप इनको सिंपल फ्रैक्शन बनाइए। तो इसको बनाएंगे तो ये दोनों गुणा करते हैं, ऊपर ऐड कर देते हैं, चार पंचे बीस, बीस में आप तीन ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, तेईस आएगा, तेईस बटा पाँच हो गया, दो तिहाई छः एक सात, सात बटा तीन हो गया, ठीक है। मिक्स फ्रैक्शन से सिंपल फ्रैक्शन बनाना आप सभी को आना चाहिए, वरना आप इसको गलत कर देंगे, ठीक है। तो आपने इसको चेंज कर दिया, सिंपल है। आपको बताया था ना कि भिन्नों का आपको गुणा करना है तो भी बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, और भिन्नों का अगर भाग करना है तो और आसान है, सिंपल है, डिजिट को पलट दीजिए। तो आप इसको पलट देंगे, यहाँ पे सात बटा तीन था, यहाँ पे तीन बटा सात हो गया, इन दोनों का गुणा कर देंगे sixty nine by thirty five आएगा, नो डाउट। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, भिन्न से सवाल आते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने यहाँ पर अठारहवां प्रश्न है, एक बर्तन में चौदह सही एक बटा दो के जी आटा आता है। एक कोई बर्तन है, पॉट है, ठीक है, उसमें चौदह सही एक बटा दो के जी आटा आता है, ऐसे अट्ठारह बर्तन में कितना आटा आएगा। इसी तरह उसके पास अट्ठारह पॉट है, कितने हैं टोटल अट्ठारह पॉट उसके पास हैं। एक पॉट में जब चौदह सही एक बटा दो के जी आटा आता है तो अट्ठारह में कितना आटा आएगा। फटाफट पे सब लोग पहले सॉल्व करके बताइए, तो मैं इसका आंसर को तो इसका आंसर मैं बताऊंगी। अट्ठारह का राइट आंसर क्या होगा कि एक बर्तन में चौदह सही एक बटा दो किलो आटा आता है तो अट्ठारह बर्तन उसके पास है, कितना आटा आएगा। क्वेश्चन को समझेंगे तभी आप आंसर कर पाएंगे। एटीन का राइट आंसर आप सभी के सामने है। देखिए कैसे सॉल्व हो रहा है ये समझिए। एक बर्तन में आटे की मात्रा कितनी आ रही है, चौदह सही एक बटा दो किलो आटा आ रहा है, ठीक। अब उसके पास कितना बर्तन है, अट्ठारह बर्तन है। अठारह बर्तन में कितना आटा आएगा आपसे ये पूछ रहा है। कैसे सॉल्व करेंगे आप, पहले ये जो मिक्स फ्रैक्शन में आपको दिया है इसको आप सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। ये क्या है, चौदह दूना अट्ठाईस, एक उसमें ऐड कर देंगे उनतीस, तो उनतीस बटा क्या आ गया, उनतीस बटा दो आ गया। कितना आपसे पूछ रहा है, एक का आपको पता है, अट्ठारह आपको बताना है। सिंपल आप उसमें गुणा कर दीजिए, आप अट्ठारह से उनतीस बटा दो में गुणा कर देंगे, ठीक है। अब इसको आप इसके नीचे एक लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इनको जब आप गुणा करेंगे, उनतीस और अठारह गुणा करेंगे दो सौ पाँच सौ बाईस आएगा। पाँच सौ बाईस में आप दो से जब भाग करेंगे तो दो सौ इकसठ के जी आएगा, दो सौ इकसठ किलोग्राम आटा आएगा। अतः अठारह बर्तन में दो सौ इकसठ किलोग्राम आटा आएगा। एक बर्तन में जितना आ रहा था उनतीस बटा दो, अब कितना आ रहा है, दो सौ इकसठ किलोग्राम आटा आ रहा है, ठीक है। नो डाउट। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने को सेम पैटर्न में मिलेंगे, डिजिट चेंज कर देगा या कुछ और पूछ लेगा। पानी का पूछ सकता है आपसे, इतना लीटर पानी आ रहा है तो इतने में कितना आएगा, इतने टंकी है उसमें इतना आ रहा है तो इस तरह की पांच टंकियों में कितना आएगा, ठीक। नाइनटीन्थ क्वेश्चन ये रहा, एक स्कूटर एक लीटर पेट्रोल में 28 किलोमीटर जाती है। कोई एक स्कूटर है वो एक लीटर पेट्रोल में 28 किलोमीटर जाती है तो चार सही तीन बटा दो लीटर वो कितने किलोमीटर जाएगी, बताइए। आप सब इसको सॉल्व करिए। मैंने इस तरह के क्वेश्चन अभी ऊपर ही करवाए हैं, सिंपल है, बहुत कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस बहुत आसान है, आपको करना है, समझना होगा क्वेश्चंस को कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। कोई एक स्कूटर है, ठीक है, वो एक लीटर आप उसमें आज ही पेट्रोल भरा रहे हैं और 28 किलोमीटर लेकर अपने गांव जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, ठीक है। अब आपसे पूछ रहा है कि चार सही तीन बटा दो लीटर पेट्रोल में वह कितने किलोमीटर दूरी तय करेगा, कितने किलोमीटर आपको लेके जाएगा सफ़र पर। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। सभी लोग कमेंट करते हुए बताइए, फिर मैं आपको बताऊं। सॉल्व करिए ना आप, ऐसे आपको आसान लगेगा, लेकिन वहाँ जब सेंटर पे देंगे तो फिर फिर फुर हो गया तो मैं क्या करूँगी, आपको तो दिक्कत होगी ना। सॉल्व करिए आप। तो चलिए अब मैं इसका आंसर बता दूं आप सभी को कैसे है प्रश्न, ये समझ लिया है। देखते हैं, एक लीटर स्कूटर में, एक लीटर में वह स्कूटर जब 28 किलोमीटर जा रहा है और आपसे चार सही तीन बटा दो लीटर पूछ रहा है तो आप क्या करेंगे। सबसे पहले चार बटा जो आपको चार बटा चार सही तीन बटा दो जो आपको दिया हुआ था उसको आप सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। कन्वर्ट करोगे तो क्या आएगा, ग्यारह बटा दो लीटर आएगा। आप ग्यारह बटा दो लीटर में स्कू वो जो स्कूटर है वो कितना जाएगा, तो सिंपल है, जब आपको एक का पता है तो आप उसमें से उसमें गुणा कर दीजिए। अट्ठाईस तो आपको पता था कि जा रहा था एक लीटर में, तो ग्यारह बटा दो में आप इसको गुणा कर देंगे, दो एक करनम दो कट जाएगा, ये चौदह बार में अट्ठाईस कट जाएगा, दोनों को आप गुणा करेंगे एक सौ चौवन किलोमीटर आएगा। क्या लिखेंगे आप, अतः चार सही तीन बटा दो लीटर में स्कूटर एक सौ किलोमीटर जाएगा, एक सौ चौवन किलोमीटर की दूरी तय करेगा। एक बात और बताना चाहूँगी, बहुविकल्पी जो आएगा आपका पाँच मैथ में, उसको आप चाहे सॉल्व करिए या मत करिए, लेकिन जो अति लघुत्तरीय आएगा उसको आपको बाकायदे इस तरह हिंदी में कितना किलोमीटर है, कितना आम है, कितना केला है, कितना सेब है, वो लिख के बताना होगा। उस अगर आप सिर्फ नॉर्मली सॉल्व कर देंगे, फटाफट सॉल्व करके आंसर लिख देंगे तो देखिए नंबर फिर आधा मिलने की उम्मीद है। अगर अच्छे से जब आ रहा है और आपका आंसर सही है, थोड़ा लिख दीजिए, दिक्कत क्या है, बहुत क्वेश्चन तो रहता नहीं, आराम से हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। बीसवां प्रश्न आपके सामने ये रहा, एक व्यक्ति ने अपने वेतन का, एक कोई व्यक्ति है उसकी जो सैलरी है उसका एक बटा चार घर पर खर्च कर देता है, एक बटा दस भाग बच्चों की शिक्षा पर देता है, तो उसके पास शेष कितना भाग बचा। जैसे सपोज करिए आपके घर में कोई बड़ा है और आप उनकी सैलरी है, वो अपनी सैलरी का एक बटा चार भाग घर के जो खर्च हैं उन पे खर्च कर देते हैं, ठीक है, और एक बटा दस भाग वो अपने बच्चों की पढ़ाई पे लगा देते हैं, तो उनके पास कितना बचा, उनकी सैलरी का कितना हिस्सा उनके पास बच रहा है, ठीक है, तो उनके पास उनके पास तो उनके पास शेष कितना बच रहा है, कितना भाग बच रहा है, वो आपको बताना है, ठीक है। सपोज करिए कैसे लगाएंगे, कोई आइडिया है आपको, ये क्वेश्चन आप कैसे करेंगे? बहुत अच्छा प्रश्न है, मैंने आपको इस तरह के कई क्वेश्चंस करवाए हैं, आपकी जिम्मेदारी है, आपके लिए एक टास्क ये है, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो भी और जो नहीं कर रहे हैं वो भी, सभी लोग इसका आंसर देंगे। मैं देखना चाहूँगी कितना आपकी तैयारी हुई है, ठीक है। बीसवां क्वेश्चन आपके लिए है, नो डाउट। आगे चलते हैं नेक्स्ट। आज का इक्कीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, संख्या चार, चौदह, पैंतीस और अट्ठाईस का आपको लासा लेना है। लासा मासा सभी को निकालना आना चाहिए, भाग विधि गुणनखंड विधि दोनों से, दो तरीके हैं निकालने के, आंसर सेम आएगा, ठीक है, दोनों आना चाहिए, क्वेश्चंस बनता है। अब देखिए सिंपल है, देख लीजिए मैं करवा दे रही हूँ, जिनको नहीं आता है उनके लिए, जिनको आता है उनके लिए कोई बात नहीं। सात है, चौदह है, पैंतीस है, अठारह है, दो बार आप पहले जाएंगे तो सात उतर जाएगा, ये चार सात बार में कट जाएगा, पैंतीस उतर जाएगा, चौदह बार में अट्ठाईस कट जाएगा। फिर आप दो बार ले जाएंगे तो ये आपको सिर्फ एक बार यही काटना है, सात बार में कट जाएगा, सात उतर जाएगा, ये भी सात, ये पैंतीस उतर जाएगा। अब आप पाँच बार ले जाएंगे, ये सात उतर गया, ये भी सात उतर गया, ये भी, ये पाँच थे पैंतीस है, सात यहाँ पे। आप सात बार देंगे एक एक एक, ठीक है। दो से स्टार्टिंग करते हैं, ध्यान रखिएगा अगर दो की कोई संख्या नहीं रहती है ऊपर तो दो से कटेगी, तो आप तीन से करिएगा, जिससे आपके कटे वहीं से आप स्टार्ट करिएगा, ठीक है, नो डाउट। अब देखिए कैसे सॉल्व हो रहा है, सिंपल है, यहाँ पे आपका दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात, अतः लासा बराबर एक सौ चालीस। कितना आ रहा है लासा इसका, एक सौ चालीस। गुणनखंड विधि से लगाएंगे या भाग विधि से, आंसर हमेशा सेम आना चाहिए और सेम आएगा, यही तरीका है चेक करने का, ठीक है, नो डाउट। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। बाईसवां क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या पंद्रह से अभाज्य है? भाज्य अभाज्य क्या होता है ये आपको मुझे कमेंट करके बताना है, ठीक है, विथ एग्जाम्पल। आप बताइए कि ऐसी यहाँ पे संख्याएं आपको दी है पचपन, नब्बे, अड़तालीस, साठ, पचहत्तर, एक सौ पाँच, एक सौ आठ, ठीक है, इतनी संख्याएं आपको दी है और आपसे पूछ रहा है कि इसमें कौन सी संख्या ऐसी है जो पंद्रह से अभाज्य है, पंद्रह से नहीं कटेगी। बताइए फटाफट सभी लोग आंसर करके दीजिए कि क्या होगा इसका राइट आंसर। सभी लोग बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। ऐसी कौन सी संख्या है जो पंद्रह से अभाज्य है, पंद्रह से नहीं कटेगी। आपको यहाँ पे दिया है तो मैं आप सभी को बता दूँ, पचपन है वह संख्या है जो पंद्रह से पूरी तरह नहीं कटेगी, दशमलव में आंसर आएगा। दूसरी संख्या अड़तालीस है, ये भी पंद्रह से कम्प्लीटली नहीं कटेगी। फिर उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे एक सौ आठ है, ये भी जो है पंद्रह से पूरी तरह से कम्प्लीटली नहीं कटेगी। शेष संख्या नब्बे, साठ, पचहत्तर, एक सौ पाँच, ये आपका पंद्रह से कम्प्लीटली कट जाएगा। ठीक है, काट के देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। ये रहा आज का एक क्वेश्चन और हो गया। नेक्स्ट देखिए क्या है, तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या बताओ जो चार आठ बारह से पूरी तरह विभाजित हो जाए। ये आपको करना, मैं आपको नहीं बताऊंगी इसको। तीन अंकों की आपको हमें वह छोटी से छोटी तीन अंकों की संख्या बतानी है जो चार से भी कट जाए, आठ से भी कट जाए, बारह से भी कट जाए। ये आपको बताना है, आपके लिए टास्क है, मैं आपको नहीं सॉल्व करवाने वाली। ठीक है, कोई भी दिक्कत होगी आप पहले एक बार सॉल्व करिए, नहीं आएगा तो मैं दोबारा करवा दूंगी, लेकिन आपको ये मैंने टास्क दिया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। फॉर ट्वेंटी फोर क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर रहा। एक दुकानदार ने पंद्रह सौ का कोट पच्चीस परसेंट छूट देकर बेचा, बताइए कोट कितने में बेचा गया। बहुत अच्छा प्रश्न है, अभी परसेंट मैंने कुछ दिन पहले करवाया था। अब ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, परसेंट के बेस पर क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखिएगा। सिंपल है, एक दुकानदार शॉप है कोई ने पंद्रह सौ का कोट, पंद्रह सौ के उसके पास कोट के स्टॉक है, कोट वो जो पहनने वाला होता है ना, ठीक है, जैकेट कोट, उसको उसने 25% ऑफ देकर, छूट देकर बेच दिया। तो बताइए कोट कितने में बेचा। आपको 25% के रूप में पता है ना, आप रुपए के वैल्यू में बताइए कैसे करेंगे, कैसे निकालेंगे, सोचिए फटाफट। देखिए बहुत बेसिक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कैसे सॉल्व हो, कैसे सॉल्व हो रहा है आपको ये समझना है। कोट के मूल्य में छूट कितनी थी, 25% की दी थी। कितने का कोट था, 1500 का कोट था, तो 1500 के कोट पे 25% की आपको छूट मिल रही थी। ठीक है, यहाँ पे परसेंट के फॉर्म में दिया है, आप इसको चेंज करेंगे। अब पन-, आपको क्या मिल रहा है, 25% की छूट मिल रही है। कैसे सॉल्व करेंगे, 1500 गुणे पच्चीस बटा सौ, सिंपल है, कोई दिक्कत की बात नहीं, जीरो से जीरो काट देंगे। आप पच्चीस और पंद्रह गुणा करेंगे, तीन सौ पचहत्तर रुपये आएगा। क्या कीमत लग गई, तीन सौ पचहत्तर। तो कोट का मूल्य कितना था, पंद्रह सौ रुपये था। कितनी छूट मिली थी, पच्चीस परसेंट की। उस पच्चीस परसेंट का रुपए के फॉर्म में जब आप निकालें तो कितना आया, तीन सौ पचहत्तर आया। अब पंद्रह सौ में आप तीन सौ पचहत्तर को माइनस करें तो क्या आएगा, ग्यारह सौ पच्चीस रुपये आएगा। पंद्रह सौ का कोट था, आपने उसने पच्चीस परसेंट की छूट मिल रही थी, पच्चीस परसेंट की छूट को जब आप वैल्यू में निकाले हैं तो राइट आंसर क्या निकल के आया है, ग्यारह सौ पच्चीस, पच्चीस, ग्यारह सौ पच्चीस रुपये में उस दुकानदार ने इतना ऑफ करके बेच दिया। ठीक है, नो डाउट। आज, आज की क्लास यहीं तक। हमने टोटल चौबीस क्वेश्चंस को किया। अट्ठारह क्वेश्चन आपके मैथ में आता है, कितना आता है, अट्ठारह आता है। कितने नंबर का आता है आपका यह पेपर, पच्चीस नंबर का आता है। एक घंटे का टाइम इंटरवल रहता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, प्रश्न अच्छे आते हैं, आएंगे, थोड़ा लेवल भी टफ हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो कुछ आइडिया नहीं है, मैंने पेपर नहीं सेट किया है, लेकिन उम्मीद है कि हो जाएगा। I hope आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। क्वेश्चंस मैंने अच्छे लिए हैं, कुछ ईजी लिए हैं, कुछ मॉडरेट टाइप के लिए, कुछ टफ लिए हैं। सभी लोगों के हिसाब से मैंने पेपर लिया है, मैं सबको लेकर साथ चल रही हूँ हर एक सब्जेक्ट में। कुछ इजी मिल रहा है तो इजी भी तो आता है, ऐसा नहीं इजी भी तो कभी-कभी भूल जाते हैं, मिस्टेक हो जाती है, इसलिए सब कुछ बराबर लेके चलना पड़ेगा ना मुझे।
आज की क्लास यहीं तक। आई होप अगर मुझे उम्मीद है कि आपको ये क्लास अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, जाते जाते एक कमेंट जरूर करते हुए जाइएगा। कल हम सुबह दस बजे फिर मिलेंगे नए क्वेश्चंस की सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए take care and always keep smiling.